हेलो दोस्तों, स्टाइलिश स्टार अल्लू अर्जुन की फिल्म पुष्पा द राइज को रिलीज हुए आज पंद्रह दिन हो चुके हैं और दोस्तों इस फिल्म ने अपने पंद्रह दिनों में शानदार कमाई करके कई सारे रिकॉर्ड भी बना दिए हैं। वहीं 24 दिसंबर को रिलीज हुई फिल्म 83 को भी आज आठ दिन पूरे हो चुके हैं। तो इन दोनों ही फिल्मों की जो Box Office Collection की रिपोर्ट है वो आ चुकी है। तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे पुष्पा द राइज के 15 दिनों के Box Office Collection के बारे में और 83 के 8 दिनों के Box Office Collection के बारे में। तो ये सभी जानकारी लेने के लिए इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। मैं सुमित के राव, rawel ji media में आपका स्वागत करता हूँ। तो अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों बात करें फिल्म 83 की तो रणवीर सिंह, दीपिका पादुकोण और पंकज त्रिपाठी की फिल्म 83 ने जो शुरुआती आठ दिनों में कलेक्शन किया है वो तो निराशाजनक है और इस फिल्म ने अपने पहले हफ्ते में ही बुरी तरह से फ्लॉप होने की कगार पर आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि यह फिल्म अपने पहले दिन बारह करोड़ चौसठ लाख रुपए, दूसरे दिन सोलह करोड़ पंचानवे लाख रुपए, तीसरे दिन सत्रह करोड़ इकतालीस लाख रुपए और चौथे दिन सात करोड़ उनतीस लाख रुपए, पांचवें दिन छह करोड़ सत्तर लाख रुपए, छठवें दिन पाँच करोड़ पचास लाख रुपए, सातवें दिन पाँच करोड़ रुपए की कमाई की। इसी के साथ दोस्तों इस फिल्म के शुरुआती सात दिनों का टोटल नेट कलेक्शन हो चुका है इकहत्तर करोड़ पचास लाख रुपए का। वहीं दोस्तों बात करें इस फिल्म के आठवें दिन की तो जिस तरह से इस फिल्म को अपने आठवें दिन ऑक्यूपेंसी मिली है उस हिसाब से यह फिल्म अपने आठवें दिन पाँच करोड़ रुपए की कमाई कर रही है। इसी के साथ दोस्तों इस फिल्म के टोटल आठ दिनों का इंडिया नेट कलेक्शन हो रहा है अठहत्तर करोड़ रुपए का, वहीं इंडिया ग्रोस कलेक्शन छियासी करोड़ रुपए का, ओवरसीज कलेक्शन चालीस करोड़ रुपए का। इसी के साथ दोस्तों इस फिल्म का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन हो रहा है एक सौ तीस करोड़ रुपए का। इसी के साथ दोस्तों आपको फिर से बता दें कि यह फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप होती दिख रही है। वहीं दोस्तों अब बात करें स्टाइलिश स्टार अल्लू अर्जुन की फिल्म पुष्पा द राइज की तो पुष्पा द राइज ने अपने पहले हफ्ते कमाए थे हिंदी बॉक्स ऑफिस पर 26 करोड़ 90 लाख रुपए, वहीं पहले हफ्ते इंडिया नेट कलेक्शन किया था एक सौ बावन करोड़ 15 लाख रुपए का। वहीं दोस्तों बात करें इस फिल्म के दूसरे हफ्ते की तो इस फिल्म ने अपने दूसरे हफ्ते में हिंदी बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन किया था 20 करोड़ 6 लाख रुपए, वहीं इंडिया नेट कलेक्शन किया था इकतालीस करोड़ नब्बे लाख रुपए का। इसी के साथ दोस्तों केजीएफ का जो दो हफ्ते का हिंदी Box Office Collection था उसे भी पुष्पा द राइज ने तोड़ दिया है। वहीं दोस्तों बात करें इस फिल्म के चौदहवें दिन की तो यह फिल्म अपने चौदहवें दिन दो करोड़ के ऊपर की कमाई कर रही है। इसी के साथ दोस्तों पुष्पा द राइज के शुरुआती पंद्रह दिनों का इंडिया नेट कलेक्शन हो रहा है पचास करोड़ रुपए का, वहीं ग्रोस कलेक्शन हो रहा है साठ करोड़ रुपए का। वहीं दोस्तों बात करें इस फिल्म के वर्ल्ड वाइड ग्रोस कलेक्शन की तो यह फिल्म अपने शुरुआती पंद्रह दिनों में वर्ल्ड वाइड ग्रोस कलेक्शन कर चुकी है दो सौ नब्बे करोड़ रुपए की। इसी के साथ दोस्तों पुष्पा द राइज सभी भाषाओं में हिट का स्टेटस ले चुकी है। तो दोस्तों आपने पुष्पा द राइज और 83 दोनों ही फिल्में देखी है तो आप हमें नीचे कमेंट्स कर जरूर बताइएगा कि आपको दोनों फिल्मों में से कौन सी फिल्म बेस्ट लगी। और दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसी ही Box Office Collection जानने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।